नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए खबर लेकर आए हैं 816 कला अध्यापकों के लिए, यानी 816 ड्राइंग अध्यापकों के लिए। ड्राइंग अध्यापकों की याचिका का निपटारा करते हुए पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने जारी किया आदेश, और ये खबर अमर उजाला अखबार की तरफ से दी जा रही है। साथियों, नियमित भर्ती होने तक इन ड्राइंग शिक्षकों की सेवा जारी रखने पर निर्णय ले सरकार, ये कहना है माननीय हाईकोर्ट का। यानी जब तक ड्राइंग अध्यापकों की नियमित भर्ती नहीं हो जाती तब तक इनकी सेवा जारी रख सकती है हरियाणा सरकार, और इस बाबत वो निर्णय ले सकती है, ये माननीय उच्च न्यायालय ने कहा है। तो साथियों, क्या है पूरी अपडेट? पूरी अपडेट जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना, और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना साथियों। और पूरी खबर इस प्रकार है, ये चंडीगढ़ से खबर है दोस्तों। ड्राइंग शिक्षकों को नियमित भर्ती न होने तक काम करने देने की मांग वाली याचिका का निपटारा करते हुए माननीय पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने हरियाणा सरकार को शिक्षकों की मांग पर एक माह में निर्णय लेने का आदेश दिया है। और हाईकोर्ट ने यह स्पष्ट किया है कि यदि निर्णय नहीं लिया गया तो सुप्रीम कोर्ट में याचिका खारिज होने की तिथि से इन्हें पांच महीने तक काम करने दिया जाएगा। ये बहुत ही बड़ी खबर है साथियों, और इन 816 कला अध्यापकों के लिए एक अच्छी खबर भी है दोस्तों। तो अध्यापकों की ओर से याचिका दाखिल करते हुए कहा गया था कि सरकार ने 816 ड्राइंग टीचरों की भी छुट्टी करने का निर्णय लिया है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने 20 जुलाई 2006 को सी एंड we cadre में 816 ड्राइंग शिक्षक पद पर आवेदन मांगे थे। भर्ती में धांधली का आरोप लगाते हुए कुछ आवेदक हाईकोर्ट पहुंचे। आरोप लगाया गया कि कुछ आवेदकों को फायदा पहुंचा देने के लिए भर्ती के नियम बार बार बदले गए और हाईकोर्ट ने रिकॉर्ड मांगा तो पता चला कि आयोग के चेयरमैन ने बिना अन्य सदस्यों की सलाह के नियम बदले, जो कि सरासर नियमों का उल्लंघन था और ये गलती थी। नियम में संशोधन कर साठ प्रतिशत अंक लेने वाले आवेदकों को ही इंटरव्यू देने के लिए बुलाया। इसके बाद हाईकोर्ट ने इन शिक्षकों को हटाने का आदेश दिया। खंडपीठ में अपील की गई तो एकल बेंच के आदेश पर रोक लगाई गई और साथियों, इसके बाद खंडपीठ ने रोक हटाते हुए अपील खारिज कर दी। इसके बाद सरकार ने इन शिक्षकों को हटाने का आदेश जारी कर दिया। अब शिक्षकों की मांग है कि नियमित भर्ती न होने तक उन्हें काम करने दिया जाए, यानी उन्हें नौकरी से ना निकाला जाए। और साथियों, इस पर निर्णय लेते हुए माननीय उच्च न्यायालय ने ये आदेश दिए हैं कि सरकार के पाड़े में गेंद है। अब ये साथियों, सरकार चाहे तो इनको जब तक नई भर्ती नहीं होती तब तक इनकी सेवा का, तब तक इनकी नौकरी का लाभ ले सकती है और इसका निर्णय एक महीने के अंदर अंदर लेकर इसको हाई कोर्ट में जवाब देना है साथियों। और यदि सरकार इस समय में, इस टाइम बाउंड में जवाब नहीं देती तो सरकार के पास भी वो अधिकार नहीं रहेगा, बल्कि जिस दिन Supreme Court में इनकी खारिज हुई थी याचिका, उस तिथि को मानकर 5 महीने तक इनको नौकरी पर रखा ही रखा जाएगा। ये माननीय उच्च न्यायालय का निर्णय है। तो साथियों, ये इन ड्राइंग अध्यापकों के लिए काफी सुकून भरी, काफी अच्छी खबर है। और इसी प्रकार की शिक्षा जगत से जुड़ी हुई लेटेस्ट जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथियों कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। तो साथियों, वीडियो को शेयर जरूर कर लेना, क्योंकि जितनी अधिक वीडियो शेयर होगी तो हमारे चैनल को भी समर्थन तभी मिलेगा, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं हर मुद्दे पर शिक्षा जगत से जुड़ी हुई हर ताजा तरीन अपडेट सबसे पहले सटीक विश्लेषण के साथ। आज की इस वीडियो में इतना ही, आगे जल्द मिलेंगे नई शिक्षा जगत से जुड़ी हुई और जानकारी लेकर। आज की इस वीडियो के साथ धन्यवाद साथियों, नमस्कार, वंदे मातरम।